नमस्कार, मैं हूं सुनील और आप इस समय देखना शुरू कर चुके हैं अपना खास कार्यक्रम एजुकेशन & जॉब बुलेटिन यानी बिहार शिक्षा समाचार, जहां बातें करते हैं बिहार शिक्षा विभाग की खबरों की, बिहार के नियोजित शिक्षकों और बीपीएससी से बहाल शिक्षकों, पुराने शिक्षकों, तमाम तरह के शिक्षकों के साथ साथ युवाओं और विद्यार्थियों के लिए क्या कुछ खबरें निकल कर आई है, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। दोस्तों, इन दिनों बिहार के नियोजित शिक्षकों के ट्रांसफर पोस्टिंग नीति को लेकर हर तरफ चर्चा का विषय बना हुआ है। चाहे वह शिक्षक हो या शिक्षक संगठन, हर तरफ चर्चा है। शिक्षक भी एक दूसरे से बातें कर रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए और संगठन ने तो अल्टीमेटम भी दे दिया है कि अगर पोस्टिंग और तबादला पॉलिसी में अगर संशोधन नहीं किया गया तो हम सड़क से सदन तक सरकार के खिलाफ में उतरेंगे। हालांकि सरकार की ओर से, विभाग की ओर से कोई बड़ी बात सामने नहीं आई है, लेकिन विभाग ने अब ऐसा निर्णय किया है कि शिक्षक संगठनों की बातों को और शिक्षकों की बातों को समझने के लिए कमेटी बनाई जाए। कमेटी बना भी और बन भी रही है। स्थानीय स्तर पर कमेटी का निर्माण किया गया है, लेकिन शिक्षक संगठन एक बात और उठा रहे हैं कि इस नीति में संशोधन के लिए शिक्षकों को भी आमंत्रित किया जाए, शिक्षक संगठनों को भी आमंत्रित किया जाए। अब देखना यह होता है कि जिला स्तर पर इसमें क्या होता है। हालांकि यह बिल्कुल साफ है कि जब राज्य स्तर पर कोई सुधार नहीं हुआ तो जिला स्तर पर क्या कुछ सुधार के आप आशा रख सकते हैं। फिलहाल बहुत कुछ होने वाला है, एक बहुत बड़ी चीज बदलाव के तौर में सामने आने वाले हैं बिहार के नियोजित शिक्षकों के उनके सेवा काल। अब वह सेवा काल में किस प्रकार से बदलाव होंगे आने के आने वाले वक्त में आपको बखूबी पता चल जाएगा। अभी अगर हम आपको यह बातें बताएं तो आप कहिएगा कि आपको यह खबर कहां से मिली, आप ही को ज्यादा जानकारी होती है नहीं। इसीलिए आपको केवल यह कर रहे हैं कि आपके सेवा काल में, यानी कि आपके आने वाले वक्त में, आपकी जिंदगी में विभाग एक बहुत बड़ी सौगात तोहफा देगी, आप खुश भी हो जाएंगे और पोस्टिंग और तबादला नीति को लेकर बिल्कुल आप कहिएगा कि ठीक ठाक है। चाहे आप परीक्षा दिए हैं या सक्षमता परीक्षा पास कर गए हैं या आपका रिजल्ट आने वाला सक्षमता परीक्षा का, सभी लोगों को कह रहे हैं।
आवाज तो उठ रही है, आवाज सरकार तक पहुंची है। अब इसमें सरकार की ओर से बड़ा फैसला लिए जाने की संकेत मिल रहे हैं। तो बहुत जल्द ही आपको यह जैसे दशहरा पूजा में आपको पोस्टिंग पॉलिसी सामने लाकर सार्वजनिक कर दिया गया, इसकी सौगात मिली, तो दीपावली भी बिल्कुल सामने है। यह निश्चिंत रहिए, दीपावली छठ के बीच आपको अपने शिक्षा जगत की ड्यूटी में, शिक्षक के रूप में ड्यूटी में एक बहुत बड़ी बदलाव होने जा रही है। वहीं हम आपको बता दें कि सितंबर 2005 के बाद नियुक्त शिक्षकों को भी मिलेगा पुरानी पेंशन का विकल्प। शिक्षकों से शिक्षा विभाग ने 22 अक्टूबर तक मांगा है विकल्प प्रस्ताव। आपको बता दें कि बिहार में एक ही विज्ञापन के जरिए 1 सितंबर 2005 के बाद नियुक्त शिक्षकों को भी 1 सितंबर 2005 के पहले नियुक्त हुए माध्यमिक शिक्षकों की तरह ही पुरानी पेंशन मिल सकती है। इस संबंध में आधिकारिक निर्णय लेने के लिए ऐसे माध्यमिक शिक्षकों से 22 अक्टूबर तक विकल्प मांगा गया है। दरअसल विभाग ने यह निर्णय वित्त विभाग के एक संकल्प के तहत लिया है। आपको बता दें, इससे संबंधित निर्देश शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक योगेंद्र सिंह ने जारी किए हैं। पत्र में कहा गया कि 28 नवंबर 2023 के वित्त विभाग के संकल्प संख्या 1206 के द्वारा वैसे मामलों में जहां एक ही विज्ञापन के माध्यम से 1 सितंबर 2005 के पहले कई अभ्यर्थी पुरानी पेंशन योजना के तहत तथा 1 सितंबर 2005 के बाद कई अभ्यर्थी राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत नियुक्त हुए हैं। एनपीएस के तहत नियुक्त वैसे कर्मियों को कुछ शर्तों के साथ पुरानी पेंशन योजना में शामिल होने के लिए उनसे विकल्प प्राप्त कर, कर निर्णय लिया जाना है। तो यह बहुत बड़ी बात है। वहीं तरंग में इस बार होगी गुलेल व गिल्ली डंडा की भी प्रतियोगिता। 21 से 25 अक्टूबर तक पटना में कला और खेल विधाओं का होगा आयोजन। कई नई विद्वा विद्याओं को इस बार जोड़ा गया है तरंग कला उत्सव में। जिला स्तर पर प्रथम स्थान पाने वाले प्रतिभागी ही ले सकेंगे हिस्सा। गुलेल, कंचे व गिल्ली डंडा की व्यवस्था करेगा एनसीईआरटी। हर स्कूल के प्रतियोगियों को कराया जाना है शामिल इसमें। आपको बता दें, योग से लेकर गुलेल से निशानेबाजी में भी अब अपना हुनर दिखाने को इस बार तरंग कला उत्सव में बच्चे शामिल होंगे। 21 अक्टूबर से राज्य स्तरीय तरंग कला उत्सव प्रतियोगिता होगी। कई नई विद्वाओं को इस बार इसमें जोड़ा गया है। इक्कीस से बाईस तथा चौबीस व 25 अक्टूबर को राज्य स्तरीय प्रतियोगिता होने जा रही है। वहीं हम आपको अगली खबर के रूप में बता दें कि 30 अक्टूबर तक कक्षावार बच्चों का आधार करना अपडेट है, आधार करना होगा अपडेट, नहीं तो कार्रवाई तय है। डीईओ को इस शिक्षा कोष पोर्टल पर अपलोड करने की मिली जिम्मेवारी।
और आपको बता दें कि बिहार शिक्षा विभाग ने सरकारी और निजी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों का डिटेल रखना शुरू कर दिया है। इसके लिए प्रत्येक बच्चों का आधार कार्ड अनिवार्य कर दिया गया है। जिलों के स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों की जानकारी शिक्षा कोष पोर्टल पर अपडेट कराने की ज़िम्मेदारी जो है जिला शिक्षा कार्यालय को सौंपी है। विभाग से मिली निर्देश के बाद जिला शिक्षा कार्यालय ने ज़िले में स्थित सभी स्कूलों को 30 अक्टूबर तक कक्षा एक से बारहवीं तक में नामांकित बच्चों का आधार इस शिक्षा कोष पोर्टल पर अपडेट करने का निर्देश जारी कर दिया है। इधर अनुकंपा के आधार पर होगी अब नियुक्ति। जी, आपको बता दें, अनुकंपा के आधार पर शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों के आश्रितों की नियुक्ति का रास्ता अब बिल्कुल साफ़ हो गया है और कई सालों से यह इंतज़ार था, लेकिन शिक्षा विभाग ने इस पर पहल की और सभी जो अनुकंपा से अनुकंपाधारी बहाली है उस पर अब मुहर लग गई है और अब अनुकंपा पर जल्द ही बहाली हो जाएगी जो वर्षों से राह देख रहे थे। कमेटियों में शिक्षक प्रतिनिधियों को भी शामिल करने की मांग की गई है। स्कूली शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की नई नीति के तहत गठित कमेटियों में शिक्षक प्रतिनिधियों को भी शामिल करने की मांग कौमी तंजीम बिहार ने की है। तंजीम के प्रदेश संयोजक मोहम्मद रफी ने इस संबंध में मुख्यमंत्री को भी पत्र लिखा है और कहा है कि इसमें शिक्षक को भी शामिल होने का मौका दिया जाए ताकि वह शिक्षक शिक्षकों की समस्याओं को बखूबी रख सकें। शिक्षा मंत्री को भी ज्ञापन सौंपा गया है। सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों का पदस्थापन उनके आवंटित ज़िले में यथाशीघ्र करने को लेकर शिक्षा मंत्री एवं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को स्नातक ग्रेड पर शिक्षित शिक्षक संघ बिहार के प्रदेश अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह ने ज्ञापन सौंपा है और शीघ्र पोस्टिंग कराने की मांग की है। इधर स्थानीय स्तर पर शिक्षकों की समस्याएँ सुलझाएगी अब कमेटी बन गई है कमेटी। अब इस पर जिला स्तर पर इसमें होंगे अध्यक्ष, इसका डीएम साहब होंगे। इधर फर्जी सर्टिफिकेट पर बहाल शिक्षक पर एफआईआर दर्ज होगी अब कार्रवाई। निगरानी की डबल जांच में ट्रेनिंग सर्टिफिकेट निकला फर्जी। वर्ष 2008 में मध्य विद्यालय और प्राथमिक विद्यालय में कई शिक्षकों की पूरे बिहार में बात आई है और हर ज़िले में इस तरह के, चाहे सीतामढ़ी हो, औरंगाबाद हो, गया हो, हर जगह से जांच चल रही है और फर्जी प्रमाण पत्र वाले शिक्षकों की छटनी भी जारी है। आगे भी यह कार्रवाई जारी रहेगी। लगातार हर महीने शिक्षक हटाए जा रहे हैं या फिर वह छोड़कर चले जा रहे हैं। इधर सप्ताह में पांच दिन बीपीएल पद्धति से अब पढ़ाई होगी। आपको बता दें कि पूरे प्रदेश में विज्ञान एवं गणित विषय पर कक्षा छह से आठवीं तक की पाठ्यपुस्तकों के पाठ्य आधारित प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए पाठ्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। स्कूलों में विज्ञान एवं गणित के विषय की पढ़ाई को प्रभावी बनाने के उद्देश्य से कक्षा छह से आठवीं तक के बच्चों को पाठ्यपुस्तकों में समाहित शीर्षकों के अनुसार प्रोजेक्ट तैयार किए जाए गए हैं। इसी के आधार पर प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग को सहज, सरल और प्रभावी बनाने के लिए स्कूलों में पांच दिनों की अलग अलग गतिविधियों को संचालित किया जाएगा। इससे बच्चे पाठ्य पुस्तकों की बातों को पढ़कर समझने और समझने और करके सीखने का अवसर पाएंगे। इसको लेकर राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद के निदेशक सज्जन आर ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी तथा जिला पद, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी एसएसए को निर्देश भी जारी किया है। इधर पुरानी पेंशन बहाली, कह सकते हैं कि पुरानी पेंशन बहाली मोर्चा ने एनपीएस का जलाया पुतला। आपको बताते चले कि संघ भवन में बीते दिन मोर्चा ने पुरानी पेंशन बहाली को लेकर मांग उठाई है। बोले जब तक एनपीएस रूपी रावण कांत नहीं, पुतला दहन होता रहेगा। यानी पुरानी पेंशन को लेकर कर्मचारी जो है, मोर्चा जो है लगातार प्रयासरत है और अपनी मांग को उठा रहे हैं। देखना यह होता है कि पुरानी पेंशन योजना केंद्र सरकार देती है या फिर कुछ और पर ही संतोष करना होगा। फिलहाल हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए अपना प्यारा सा चैनल। आपके लिए आवाज हम उठाते रहेंगे और आप केवल वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अगर Subscribe नहीं किए तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। अगर हमारा यह वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पेज को भी आप फॉलो कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।